जी आये नू प्यारे विद्यारतियों, NCRT दी एट्थ क्लास दी मैथ दी बुक दी एक्सरसाइज 4.5 लास्ट एक्सरसाइज आफ चेप्टर 4 प्रैक्टिकल जिमेटरी प्रयोगिक जामिती आफ इस एक्सरसाइज भी चार स्वाल है गएने, क्वेश्टन पहला, जो क्वेश्टन दी हेडिंग है, ड्रॉ दी फॉल्लिविंग, अर्थाथ हेट लिखे अनू खिचो, अर्थाथ उननू ड्रॉ करो, क्वेश्टन वन इस दी स्क्वेश्ट रीड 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 विद री इस गूई तो 5.1 cm, बस ऐकल लाए गता है, एक वर्ग खिचना है, जेदी की पुजा है गिये, 5.1 cm, और कोई जानकरी नहीं है गिये, पर जानकरी जडिये, कथन भी चाहिए, कि स्क्थन भी चाहिए, कि स मिला, कि स्क्वेश्टि स्क्वेश्ट रीड एक स्क्वेश्ट सीथारी, कम देस स्क्वेश्ट रीड बी की सिमय केता है, समांत्र आचुत्र कोर सरारा, कि सिम्हझा कर् acput रहे है, जेदीicesstu are wellam." So in square, each angle is a right angle and all sides are equal. So बड़ा सखोखा हो गया. Therefore, angle R is equal to angle E is equal to angle A is equal to angle D is equal to 90 degree. एक आर E A D हागा. ठीके? So एदा मनलत की है कि आ सारे कॉन जड़े ने. एक 90 degree जागे दे. ठीके? And अगली गाल केडी है. R E is equal to E A is equal to A D is equal to D R is equal to 5.1. पड़ा सखो के कम, so I draw ये, फई भी लड़ा एक लाइन, ठीके, उन्हों मेजर कार लिया 5.1 cm, फिर थे 90 डिग्री ते एंगल ट्रॉ गीता, ऐ आर्क ट्रॉ गीती पहले, तो उसी आर्क दिनावाल, उसी विदाउट चेंजिंग दी, एंगल ऑफ दी कमपस, उन्हों चेंज न सब्सक्राइब, ये, 5.1 cm हो गया, उन्हों कमपस नो इत्य रख्या, नापया, इत्हों दी आर्क इत्य पाई, एंगल विदावी 5.1 हो गया, इत्य आर्क दी, विदावी 5.1 हो गया, विदावी 5.1 हो गया, so you get D, so R is there, E is there, E is there, A is there and D is also there, so R, E, A, D जो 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 है, वो त्यार हो गया, बड़ा सौखा, very simple, हाँ उन्हों एकला स्वाल दिखिए, question number 2, दीर हमबस, whose diagonals are 5.2 cm and 6.4 cm long, एक सम चत्रबुज खिचो, सम चत्रबुज वर्ग तो वखरा होंदा है, कि एदे विच भी चारो साइड हां बराबर होंदी हैं, पर एदे चारो कोण ज and all the four sides are equal, but in रहंबस, all the four sides are equal, but all the four angles are not 90 degree, opposite angles are equal, but they are not 90 degrees, but one thing is important is there, the diagonals of a रहंबस are perpendicular by sector of each other, so एज़ जड़ी जान करिये, एदे नारी साटा ड़ा स्वाले, वो पुड़ा हो जाएगा, so diagonals of a रहंबस are perpendicular by sectors of each other, आओ, सोवेदो किद्दा करने बच्चेओ, आई ड्राउ 6.4 cm, 6.4 cm मैं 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 जर कर लिया, 6.4 मैं जर कर लिया, और इथ्वधी मैं एपंपस रखी, ते इथ्वधी का आर्क बनाई, ओपन इड मोर देन हाफ, ओपन इड मोर देन हाफ, आर्क इड इथे पाई, ते आर्क नहीं करना, इथे रखना है ते इथे आर्क पाई, ठीक है? So, now I join these two points of intersection, so this line is perpendicular bisector of this line, so this diagonal was given, so this diagonal was given, so perpendicular bisector होगे, it is 5.2, और 5.2 दा हाफ की ये गाया, 5.2 upon 2, is equal to 2 दनी 4, 2 चीक 12, खीक है? So, I measure from here to here 2.6, 2.6 इथे point मार लया, फिर इथे मैं मैंजर किता 2.6, 2.6 इथे कट मार लया, so this is A, this is C, so B and D are already there, and A and C I have found out by measuring from this point to this 2.6, and from this point to this point 2.6, so I get A and C also, so I join A, B, B, C, C, D and D A, so A, B, C, D is a rohambas, in which the two diagonals, one is 6.4 cm long, other is 5.2 cm long, they are perpendicular bisectors of each other, so in any quadrilateral, if two diagonals, if the two diagonals are perpendicular bisectors of each other, then the quadrilateral is a rohambas, a property हुंदी है, ठीक है बच्चे जी, ओके, आओ नगले दोसवाल लेखिये, ओके, कोश्टन नमर 3, again, draw the following, कोश्टन नमर 3, a rectangle with adjacent side lengths, 5 cm and 4 cm, हो कुछ नहीं देता हुआ, ठीक है, ठीक है, रेक्टेंगल with adjacent sides, अधे लागवी पुजामा जडिया है, एक आयत है गया, आयत हो एक खिचन है, आयत लागवी पुजामा ने, 5 cm रते 4 cm, हो रेक्टेंगल दी प्रपर्टी की हुंदी है, आयत दी प्रपर्टी की हुंदी, गुन की हुंदी है, रेक्टेंगल has each angle equal to 90 degree, एक ते रेक्टेंगल विच आयत विच हर कौन 90 degree हुंदा है, and has opposite pairs of equal sides, अते ये जड़े सन्मुख पुजामा जडिया ने, वो बराबर हुंदी ने, क्यों, because rectangle is also a parallelogram, आयत एक समांतर चोत्र बुज भी हुंदा है, अते समांतर चोत्र बुज विच सन्मुख पुजामा जडिया ने, वो बराबर हुंदी ने, in parallelogram, the opposite sides are equal to each other, so अगर आप 4 cm है, तो ये भी 4 cm हो जाएगी, अगर आप 5 cm है तो ये भी 5 cm automatically हो जाएगी, so what I do is, I draw 4 cm here, then I draw perpendicular, इथो आर्क लही, उसी आर्क दी लेंग्थे नाड, इक आर्क इथे पाई, इथे एक आर्क इथे पाई, फिर इथो इथे, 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 so a point of intersection आगया, from this point I draw a line, equal to 5 cm, so this is 90 degree, so f5 हो गया, f4 हो गया, now what I need to do is, आप 5 cm, this side is also 5 cm, so I cut an आर्क यार्क, इथे, now this is 4 cm, so इथे में 4 cm नापया, इथो इथे, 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 आर्क मावया, so बरको इए point भी आगया, so I join this point to this point, and this point to this point, so I get the rectangle, in which the adjacent sides are 5 cm and 4 cm, and it is a rectangle, because each angle is 90 degree, so बड़ा असान स्वाले बच्चों, but ये दिविच गल है कि, you must understand all the properties of quadrilaterals, रने से quadrilaterals, it means trapezium, it means kite, it means parallelogram, it means rectangle, it means rohambas, it means अपन स्क्वेर, so बच्चों आए जर तुसी अगर देखो ते 8th class थी, जड़ी तुसी अगर जाव प्ले लिस्ट विच, ते वच्च चप्टर है गया, शाद चप्टर 3, Understanding Quadrilaterals, ठीक है, वह दे विच मैं तिन वॉल्यूम दे विच पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 करके सारे नोटस पाएने, Quadrilaterals दे, चत्रबुज दे, जड़ी गल्ला में तुनिते समझ जही हैं, whatever I am explaining here, all these in very details, and compiled in a very systematic manner, I have put that, so तुसी हो जड़ी वीडियो हैं जुरूर देखो तिन वीडियो और सारी चीजहां जे तुसी हो समझ लोगेते हैं, जड़ी स्वाल में हैं बड़ी टॉडली समझ ने असान हो जानगे, और अगला दिखिए, पैरलेलोग्राम, पैरलेलोग्राम O-K, O-K-A-Y, where O-K is equal to 5.5 cm and K is equal to 4.2 cm, is it unique? फिलर ने पुछे है, is it unique कि एह होजा जड़ा स्वांतर चत्रवुजे कि एह विलखन है, एह बड़ा इंपॉड़न समाह ले थे, ठीक है? फुन देखो इना पैरलेलोग्राम, opposite pairs of sides are equal, आपलली गल सननु पता है, ऐसननु आजड़ी property पता हुनी चाहिए, पैरलेलोग्राम opposite sides are equal, आप ज़े O-K मैननु पता है, if O-K is 5.5 cm, then A-Y is also 5.5 cm, if K is 4.2 cm, if K-A is 4.2 cm, then O-Y is also 4.2 cm, so मैं की कीता बच्यो, कि इते मैं O-K लिया, 5.5 cm, ठीक है? इत्थवदी मैं आर्क मारी 4.2 cm, ठीक है? और इत्थवदी मैं कोई भी लेन खेचली, मैंनो नहीं पता, because angle is not given, so मैं कोई भी लेन खेचली 4.2 cm, इत्थवदी मैं दाखिच सगदा सिगा, इत्ददभा सिगा, दाखिच सगदा सिगा, इत्दभासो इत्दभा सिगा, जदभा मर्जी लेन दा, 4.2, so 4.2 मैं A नो की लेन रेन आपया, ते जिते 4.2 नापला Y तक, उत्थवदी फिर मैं 5.5 नापला 10, measured 5.5, so I got A, so I got O, K, A, Y, this is the first hologram, and the next thing is the most important thing, is it unique, then I say no, it is not unique, it would be unique if the included angle were given, how it would be unique, what extra information do you need to make it unique, to a kariyow, what extra information do you need to make it unique, Tadko Kediow, waadu zan kari honi chahi di jajana pata lagga yi ee wilkhaan hai, teow bačejo java hai ki wada included angle oda, ee two po java wicla korn jy dhita honda, phir mein nho pata honna sika ki, mein eh jaydi 4.2 drawe karne yi ee, ee mei idha drawe karne yi idha, idha drawe karne yi idha drawe karne yi idha drawe karne yi kitaan, hunn यूनीक यह गा बच्यों ए जानकारी नू सैटिस्वाइ कर दे हुए मैं हजारों अनंत तौरते जड़े चत्रपुज बना सागना है दखो में इद्धा कर दो हूँ ठीक है और मैं इनू इद्धा खेच दो हूँ इसे 4.2 मैं इद्धा कर दो हूँ इसे 4.2 अजाँ 5.5 आजाँ फिर मैं इद्धा 4.2 खेच दो हूँ राजा है जिए में 4.2 जड़ा है जब आर्क मन मां 4.2 है जिए जडग EH 4.2 है जा मां आर्क मन मां सब्सक्राइब फेलाइब बन साद दा सिगा जा में मैं included angle जड़ा है, it is not given, so अगर included angle जटता हुए, ति फिर जड़ा है, वो जड़ी चीज होजेगी, so आर्क दे हिसाव दे नाड, this y could be here, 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 anywhere, so innumerable type of, innumerable, infinite number of parallelograms can be drawn with this information, so it is not a unique parallelogram, so प्यारे बच्चों, इस दे नाड ही है, एक्साई समाव तुन दी है, ते इस exercise दे नाड एड़ा chapter 4 ओभी समाव तुन दा है, अगले वीडियो विच देड़ी है, और बचीज देड़ी है, वो टॉड़ी लेके हमाँगे, तक तक लिए, गुड़बाई, रबराखा,